हेलो माय ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, pregnancy का नौवां महीना यानी कि शिशु के सारे के सारे अंग जो हैं वो अब अच्छे से विकसित हो चुके हैं और वो पूरी तरीके से तैयार है जन्म लेने के लिए फ्रेंड्स। यानी कि अब एक चीज़ समझ लीजिए, तैंतीसवें से छत्तीसवें हफ्ते के बीच महिला को, गर्भवती महिला को अपने खान पान पर स्पेशल ध्यान देना होता है, क्योंकि छत्तीसवें हफ्ते के बाद किसी भी समय शिशु का जन्म हो सकता है। ठीक है, तो इसीलिए क्या है कि जो लास्ट महीना होता है एट टू नाइन मंथ में मतलब बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बच्चा जो है वो वेल डेवलप हो चुका होता है, पूरे अंग उसके बन चुके हैं, तो उसे हर तरह से न्यूट्रिशन वैल्यू चाहिए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी नवे महीने का वो ऐसा कौन सा लक्षण है जिससे मतलब जो गर्भ गर्भ कई सारी गर्भवती महिलाओं का अनुभव है ये, प्लस जो दादी नानी के नुस्खे भी कहते हैं कि अगर नवे महीने में वो एक लक्षण दिखाई दे तो उसे लड़का होने से जो है जोड़ा जाता है। फ्रेंड्स, मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ, मेडिकल साइंस और डॉक्टरों का मानना है कि जो फूड की क्रेविंग हमें पूरी pregnancy के दौरान महिलाओं में पाई जाती है, वो फूड की क्रेविंग डिपेंड करती है कि महिला में किस किस न्यूट्रिशन वैल्यू की कमी है, कौन से मिनरल की कमी है, इसकी वजह से जो है महिला को उससे संबंधित फूड की क्रेविंग होगी। फ्रेंड्स, कुछ महिलाओं को फूड की क्रेविंग बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, कुछ को कम और किसी को बिल्कुल भी नहीं होती। तो डॉक्टर्स का ऐसा मानना है कि फूड क्रेविंग टोटली डिपेंड करती है कि हमारे न्यूट्रिशन वैल्यू में। इसीलिए कहा जाता है कि आप जो है बैलेंस डाइट लीजिए, सही से उसमें फ़ैट हो, कार्बोहाइड्रेट हो और प्रोटीन हो, है ना, कैल्शियम हो। तो मतलब इसलिए कहा जाता है pregnancy में स्पेशली एक बैलेंस डाइट लो, क्योंकि अंदर आपके एक दूसरी जान भी पल रही है और प्लस डिलीवरी के बाद आपकी समय से हीलिंग, मतलब सही से आप समय के साथ आप जल्दी सही ऐसे हो पाएंगे कि अगर आपने सही डाइट ली होगी तभी आप लोग जल्दी से रिकवर हो पाएंगे और अपने बच्चे का अच्छे से ध्यान रख पाएंगे। इसीलिए कहा जाता है बैलेंस डाइट लो, स्पेशली pregnancy में। तो अब मैं आपको बताती हूँ, ये तो हो गई साइंस वाली बात। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो ओल्ड वाइफ्स कहती हैं कि अगर है ना pregnancy के शुरुआती मंथ में तो आप नमकीन खट्टा कैसा भी डाइट मतलब ले लें, कैसी भी क्रेविंग हो कोई बात नहीं, लेकिन अगर गर्भ में लड़का है तो ऐसा माना जाता है कि लास्ट मंथ में थर्ड ट्राइमेस्टर में आप मीठे खाए बिना रह ही नहीं पाओगे। मतलब जो कहा जाता है ना कि लड्डू गोपाल लड्डू खा के होते हैं, तो ये वाली बात को जो ओल्ड वाइफ्स कहती हैं और जो ये <clears throat> जो ये मेरे कई सारे जो सब्सक्राइबर हैं उन्होंने भी मेरे साथ शेयर किया हुआ है कि आ, मतलब मीठे खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग हुई थी और हमें baby boy हुआ फ्रेंड्स। तो ये मेरे अपने सब्स कई सारे सब्सक्राइबर प्लस कहीं सुनी ओल्ड वाइफ्स वाली बातें हैं, लेकिन साइंस इस चीज़ को बिल्कुल नहीं मानती है। मैंने आपको इस वीडियो में दोनों चीज़ें क्लियर की हुई हैं फ्रेंड्स, साइंस वाली और प्लस कहीं सुनी बातें। उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी। लेकिन हाँ, डॉक्टर्स ऐसा कहते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठे की क्रेविंग है तो अवॉइड करना चाहिए। आप उससे आप जंक फूड्स, मीठे जंक फूड्स, मिठाइयाँ वगैरह लेने से अच्छा है कि कोई, कई सारे ऐसी मतलब फल हैं, जैसे मैंगो हो गया है, डेट्स आप ले सकते हैं, खजूर है, और <clears throat> कोई भी आप मीठा फल, केला, कोई भी आप मीठा फल खाइए, लेकिन आप अवॉइड कीजिए कि मतलब अननेसेसरी आप गुलाब जामुन, मिठाई, लड्डू, पेड़े इनसे बचें, क्योंकि pregnancy में इससे शुगर की मात्रा बढ़ सकती है, आपका, आप ओवरवेट हो सकते हो और आपका बीपी भी बढ़ सकता है। इससे आपको ही आपकी बॉडी में कई तरह के कॉम्प्लिकेशंस पैदा होंगे, इससे आपके बेबी को भी नुकसान पहुँच सकता है। तो अवॉइड कीजिएगा अननेसेसरी स्वीट लेना अगर बहुत ज़्यादा स्वीट की ओर क्रेविंग हो रही है। बाकी बेबी बॉय और बेबी गर्ल सब भगवान के हाथ में है, जो हमें मिले हमारे लिए वही बेस्ट है। उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगी होगी। फ्रेंड्स, मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत अच्छे से ध्यान रखना, क्योंकि आप अपना ध्यान रखोगे तो ही बेबी हेल्दी और हैप्पी रहेगा। Till then take care, thanks for watching, bye bye.